मैं मोमेंट से एस्टीमेट करना ठीक है आजो बोड़ पर बच्चो सैंपल दिया हुआ ना आपने 2.5 मैंने 1.0.5 एंट सैंपल साइस 4 है हमारे पास तो सॉलुशन देखो बच्चो उसका सॉलुशन एंफोर है प्लीज मीन निकाल लीजेगा अपने आप जो भी आएगा और एक्सपेटेशन आफ एक्स मैं निकाल रहा हूँ आपके सामने तो एक्स माइनस इंफिनिटी से एंफिनिटी है एक्स इंटू 1 बाइट दी एक्स प्लस 3 बाइ 4 रूट 2 पाई माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी एक्स इंटू ए की पार माइनस हाफ tip 2020 अर्यक्रेटै बीटा मैं पूरे मेंसे 1 भाइफ भार लेता हूं रडरवन भाइट विट आ यह और इसको भी एक्स लिकता हूं अगर एक्स माइनस टू नेगेटिव एक्स माइनस ट्यू कैसा है तो 1 by 2 into x into e की पार minus minus प्लस हो जाएगा नहीं यह आएगा कि नहीं आएगा बताओ प्लस अगर x minus 2 positive है नेगेटिव है था x minus 2 dx करेंट है पिटा ओके बंद हो गया प्लस यह 3 by root 2 pi तो नॉमल हो गया तो जार फोर भार ले लिए न हमने तो इतन नॉमल हो गया भाई तो 3 times 4 तो भार ही आ गया दिस इस नॉमल ठीटा कॉमा इनका मीन निकालने नॉमल का न अरे बोलो भाई कर दिए नॉमल का मीन यह इंटेग्रेट करना पड़ेगा बिटा अपने को आप तो यार यह मैने तो तुम ही करोगा न मैं थोड़ी करूंगा आप इस का अंसर निकालने अपने अब घर पे यह हो गया थ्री भाई अरे मीन क्या हुआ थ्री ठीटा हुआ ना अरे नॉमल का मीन क्या हुआ थ्री ठीटा ना अरे टू भी तो बचेगा डिवाइट में फोर भारा है ना बन पर है फोर नहीं समझें तो इसको सॉल्व करके अंसर निकालना भाई थ्री ठीटा अंसर क्या आएगा भाई पता ही नहीं क्या आएगा बहुत लंबी चोड़ी कैलकुलेशन आएगी वन बैट टू आएगा शायद अंसर इसका अंसर चेक करना बना क्या आएगा और इसको किसे एकवेट करना है मीन से एकवेट करना है बच्चो थोड़ा सा कैलकुलेशन है बर कर लोगा आप लोगए और मीन को किसे एकवेट करते हैं एकवार एकवार कितना है आपका थ्री पॉइंट फाइब बैफोर आ रहा है अब ठीटा एस्टिमेट कर लेना ठीक है भई ठीटा आजाएगा पॉइंट फाइव आपका अंसर तो ठीटा काप इस जीरो पॉइंट फाइव इस दा अंसर पोप कर लोगे इसको तो मेथेड़ मोमेंट सी तो लगाना है अरे यही आ रहा है भाई हम अरते है यह सर एकस बार आ गया थ्री पॉइंट फाइब बैफोर अ अर्थ पूरा बोड़ हिला पड़ाया वहांकर लिख लिए बच्चो हुँँँँ हुँँँ हुँँँ कर दो अब लगाओं तो कर सकता हूं कुछ भी कर सकता हूं तो अज तो बैटा इसी बमाइख कर दोंगा कल से कर लोंगा मंडे से गेट शरू का होगे तो एक एक है हुआ है हुआ अब 2023 पूरा करा दिया था ना मैंने वैसे 2023 पूरा करा दिया था मुझे ध्यान नहीं है लाश्ट करा दिया एड़ी सेक्षिंट नहीं है अरे अम्जद कि वो तुम्हें और पीडिया ते ना आतिन फैजता हूं कि हुग आफ वो गया बच्चो को अगे करूं? सॉलूशन देखिया प्रीज इसका आ गया था है सॉलूशन एन आपका ट्वेंटी फाइव है एक्स फोलो करता है नॉमल म्यू कॉमा वन मत्द्ब वेरिंस वन है कंसिडर थे हैपथेस इस एच नॉट या तो म्यू फॉई पॉइंट टू है या बड़ा है मत्दब राइट टेस्ट है मत्दब टू टेल नहीं है के नहीं हो थीक है एक इस पार इस ग्रेट दन के यह क्रिटिकल डीजन दिया हुआ है सब्सक्राइब टेस्ट अल्फा अल्फा 0.05 बिटा थें दबू तब टू अच्छा पहले पॉल्टी रिजेट तच नॉट टना बिटा तो एक्स पार इस गिटर दन के गिवन एच नॉट इस टूना तो we need to know the distribution of x-bar also right for now new comma 1 by 1 by n की रूट n तो कर देते हैं probability z is greater than k minus mu mu कितना है five point upon one by n कितना है फाइव है नी 25 तो k minus five point two into is point zero five तो less than करूं तो बिटा इसको less than equal to k minus five point two into five तो point nine five होता ना और point nine 95 percent one point six four four पे आएगा कि नहीं आएगा अले पूछ रहा हूं भाई पॉइंट zero five है ना पिटा उधर ले गया तो point nine five हो गया 95 परसंट आ गया तो एक्वेट कर दो k minus five point two is equal to one point six four four eight nine by five फिर प्लस कर दो क्या अंसर आ रहा बताना कोई बच्चक प्लस five point two five point is the answer है ना हाँ ठीक ठीक है तो ये के five point five two eight आया है मेरा तो five point अच्छा मैंने भी पुरा लिया होगा ना five point five two eight आ रहा है अंसर वैसे five point five two eight अब क्या मांगा है प्रोल्टी ऑफ टाइप two error मांगा ने बटा तो टाइप two error बीटा डू नॉट अच्छ नॉट है ना पिटा एक्स बार इस लेस दिन के वेन एच्वन इस टूट थीटा की वैल्यू मियू की वैल्यू सॉरी five point six कर लोगे कि नहीं है तो तो के माइनस five point six into five कर दूंगा ना पिटा फिर से इसको कर लो अपने आप के की वैल्यू तो पदस लगे ना five point five तरीक है अब तो आ जाएगा आपका पीटा आपका अंसर आना च्छी यह point three six point मैंने तो निकाला था point three five point three five nine four निकाला है मैंने अंसर तो उसको point three six लिखा हुआ पीछ तो इसको point three six लिखा हुआ पीछ तो इसको बिटे जट लेस्दन मैंने सेही सेम आइज गेड़ दने ना यह वन मैंने जट लेस्दन ने कर ले तिक और उना तिक कर अभाना कर लो प्लीज कि हम इंसान आप बात नहीं करोगा उन्लाइन वालों तो कैसे काम चले गया तुम सोचते हो तुम चुपचा पुराओ टीचर अपने आप समझ जया अंतरियामी बनके कि देखो टीचर तरीका भाई मैं मेरे को इंट्राक्शन पसंद है मैं बात करना पसंद है मेरे से नहीं होता है इसे हैं जी आजओ हाँ मरते हैं देखो आपके ओलस एस्टिमेट्स होते हैं अलफा बीटा इसको अलफा मान लिए इसको बीटा मान लिए तो अलफा कैप का फॉर्मला होता है वाई बार माइनस बीटा कैप एक्स बार और बीटा कैप का फॉर्मला होता है समेशन एक्स आई वाई याई माइनस एन एक्स बार वाई बार अपॉन समेशन अब आपको सैंपल दी एक्स आई वाई निकाओ या या इस फॉर्मले को आप ऐसे भी सकते हो समेशन एक्स आई माइनस एक्स बार इंटो वाई आई माइनस वाई बार अपॉन समेशन एक्स आई माइनस एक्स बार का स्क्वेर तो वाईस आपके जो पसंद हो तो पहले बीटा निकलेगा फिर अलफा निकलेगा और दोनों को सम कर दना अंसर आ जाएगा अरे अलफा बीटा निकालना है और अलफा बीटा निकालने का ठीक है मंडे में जाकी क्लास भी हो लेगी आपकी को मंदे में क्लास भी आचहा जी आपके जो टरी सब्सक्राइब कर पहले बतारा हो सारे बिच्चों आपको मोडिल टैस्ट पढ़े रहेंगे हमेशा वो तो आप देते रहो हर संडे एवरी संडे यूहावा तेस्स के रेंगे आपको और उसका टेस्स का डिसकर च्रूशन भी होगा उसटास का आकश्च को भी सक्रूशन भी कि आपकी के हर मॉडुल सब्सक्राइब मॉडुं ठाल चाज़त जॉढ़ है किा टैसली से पहले एक टैस देलो और अइसे कर दो तो सासा चलता रहेगा आपको और मॉक्तेस देने से पर चलता है क्या नहीं आता आपको पर जैम आता थी बोलो जैम आता थी बोलो कोई बात नहीं छोड़ दो आप आपने स्टैट्स नस किया ना देश का भुश्य कहा जाए रहा देखो कि आरे मंडे क्लास में किरा देंगे ओलेस एस्टीमेट्स क्या होते है ठीक है और ओलेस मेथर्ड भी क्या होता है यह भी बता देंगे आपको ठीक है तो बताओ तुम्हारा सी एसन पर इस बढ़ा है कि नहीं है स्टैट्स नस से हाँ ज्यादा बढ़ा है हाँ जब कि कितना असा हुआ है ना जब मैं असान सोच के छोड़ देता हूं करा देंगे सारे करा दूंगा क्या तुम बोलोगे सर क्या था कुछ नहीं था वो कि अब अच्छों आगे बने कर लोगे न अपना प्लीज ए फॉर्मला अप्लाई करना है स्वार्य यार प्लीज इस क्वेशन के लिए मंडे करांगा थेयरी में टॉपिक इसको तो मंडे आ ने आनिया तो ओके नेक्स्ट इस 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 दुख से जूज के बाहर निकल गया है कि अब पता है तुमसे क्या पुछेगा पुछेगा है और पी वैली पुछेगा काई स्क्वेर या एफ की पुछ सकता है वो भी सिखाऊंगा मैं आपको अभी तक तो टी और स्टैन नोमल की पूछ रहा है ना आप से आओ पहले क्वेशन करना सीखते हैं क्या सोलेशन देखो बच्चों पहले तो बोड़ पे इस सोलेशन की प अनोन तो कौन सा डिस्टिपूशन लगेगा टी लगेगा तो टेस्टाटिस्टिक्स फॉमला विल बी वट एक्स बार माइनस म्यू एस अपॉन फूलोस टी अर्य यही होगा टेस्टाटिस्टिक्स आपका तो एक्स बार कितना दिया भाई 9.8 म्यू कितना है क्विश्टिक्स में कहिं तो दिया होगा 8.8 8.8 s कितना है विटास का रूट करना पड़ेगा 1.44 का रूट और n कितना है 9 यह आ गया 9 अब अंसर बता जल्दी से ज़ल्दी से तू पहले इसका बाद मात करेंगे और t n to 8 degree of freedom हो गया कोई भी बच्चा टेस्ट एडिस का अंसर 2.5 अब बोड़ पे देखो सारे बच्चे गलती कहा होती है please tell me is this a two-tail test or a right-tail test if it is a two-tail test then p value is equal to the twice probability t n-1 is greater than the test statistics right or agar t ki value na di ho to z greater than what if it is a two-tail test if it is a one-tail test अंजी बेटा और क्या test status में तो यह तो पुट करोगा mu naught ही तो पुट करता है जो गिवन होता है अच्छा p t n-1 is greater than test statistics क्योंकि यह two-tailed नहीं है one-tailed है बेटा तो इसकी value अब n-1 alpha पे मिलती है ना बिट समझ में आना बिटा तो इसकी value alpha by 2 पे मिलती है twice कर देते हैं आप उसको क्यार चलो कर लेते हैं भी question करते हैं अब बताओ 48 पे टेस्ट अडिसे 2.5 आया किसी के पास भी table है इस greater than 2.5 वाट दिस आंसर तो पाइंट परसंट पे 2.3 यह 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 क्या बेटा क्या गिवन होती है कि मेरे बेटा बोल कोई value बोल क्या होता तो वह value बोल देखो रुख जै बेटा एक मिन्ट तरह म्यू एट पॉंट एट है और तुम कहा रहे हो कि गिवन में मुजगल टो क्या होता तो यह लेस्ट दन मिनोट होता ना इसका मतलब लेफ्ट टेस्ट नथ अब भी अबटा तब लेफ्ट होता बिटा क्योंकि 8.8 से तो छोटी यह नै वैलिई वेल्यू तो एट पॉइंट टाइट ते इस तुम किस के लिए काम करते हैं तो मियून वह हमेशे एक्वालेटी के लिए काम करता उसकी तो यह निची मि तो फॉर्मॉला काम करेगा तो आप इस क।षिंट को इस क्वेस्ट्टन को ल क्या अंसर आ रहा है बटा तरह अंसर आ रहा है भाई 018 तुन्हें क्या देखा है भाई 0185 अंसर आ रहा है पी वैल्यू के लिए 0.085 यह नहीं है 085 185 018 sorry रहा हो गया question स्मझ में आया है यह प्रिसा आगे बड़ो तो पीवैल्यू यह लगतार तीसरी बार पुछें दूसरी बार पूछें दूसरी बार आया और 2023 में दो कुशन है और 22 22 में है नहीं यह 22 का है और 23 में है और गेट में है तो आ सकता है मतलब पी वैल्यू इस बार तो पी वैल्यू आ सकता है टूटेल टेस्ट के लिए थोड़ा फोकस करना प्लीज क्योंकि इंट्ट टेस्ट में नहीं करना इंट्ट टू आइसा इसा क्यों करना हो था इंट्ट टू और नॉट जा यह रोट पी वैल्यू कॉंसेट समझना पढ़ेगा पहले इसके लिए और यह क्यों देख रहे हैं क्योंकि परसंटेज पॉइंट वाला टेबल राइट से देखा जाता है इसलिए गिट दन और टी डिस्ट्रिबूशन का पी प्रॉल्टी टेबल वहोता ही नहीं नहीं है और कोई क्वेरी इसमें हाँ आजो बता दूं आओ देखो सारे चलो पी वैल्यू बताया तो कोई बात घवराने की जुरूत नहीं है बैट टेबल है किसे बास टैनो मलका बढ़ ठीक है आओ बच्चो लेस्ट लेट अंडरस्टैंड वाई वी नीट पी वैल्यू इसे बदाया था पर लेंगन अच्छे से दुबारा और बदाते हैं है फेडिंग है पी वैल्यू ध्यान से सुनना बिटा इट इस दा इट इस दा इग्जाथ प्रबाबबटी अन विच कि बुल गया है और यू एच आय है ओनम विच वी रिजेक्च नॉट अरे ठीक है है इट इस दे एक्जाथ प्रोल्टी ऑन विच वी रिजेक्च जो आप कहते है पांच पर संट पर टेस्ट कर लो दस पर संट पर टेस्क कर लो वह एक तुक्का है वो उसमें आ भी सकता है, इस rejection में, rejection में नहीं भी आ सकता, पर ये तो जो परोल्टी बतायगा कि rejection में यह उसकी ही probability बताएगा हमेशा चलिए देखे बोड़ पे आईए बोड़ पे मालो test statistics formula यह apply कर रहे हैं x bar minus mu sigma upon root and apply कर दिया पोलो stand normal distribution और इसका कोई ने कोई answer आएगा test statistics का कोई ने कोई answer आएगा क्योंकि mu की value given होगी x bar given होगा इस सब given होगा आपको अब बोलो क्या अंसर आया बोलो अरुशी अंसर बोलो आपको अंसर बोलना अरुशी मेरे को वन से लेकर थी की बीच में order में पहले one points क्योंकि ताकि तरको समझ में आये ताकि तरको ऐसे तुक्के में statistics 1.67 और जो यह तरह करव है यह stand normal का करव है percentage point वाला अब वो पूछ रहा है कि यह test status rejection में कब जाए कितने percentage पे rejection में आ जाएगा किस में आ जाएगा कॉन से टेस्ट टेस्टिक यह formula है तो probability z is greater than 1.67 तो इसको क्योंकि stand normal में तो दिया होता है न आपको यह probability वाला टेबल क्या रांसर आश्रीष अभी बता रहा हूं बिटा वन में से मैनिस करके बता दिया है यह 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 0.05 कर देता हूं 46 को ठीक है तो 4.75 पर सेट कर रहा है न मतलब तो यह level of significance है अगर मैं इसको 4.75 पर संट पर रखूंगा तो यह रिजट करेगा ना लापतिस को और टेस्ट एट इसको अगर किसी बच्चे ने 5 पर संट पर टेस्ट किया है तो कि टेस्ट एश्रीशन में आएगा आएगा ना किसी ने 5 पर किया तो नहीं आएगा किसी ने 1 पर संट पर किया तो पॉइंट 5 पर किया तो यह भी एक्जाम में इसके ने डिजट कर रहा है फोर पॉइंट तो बताओ में आ गया तन पर संट पर करेगा तो तो आपसे इस तरह प्रसंट पूछा जा सकते अग्जाम में अब रुको पहले मुझे बताओ क्या यह इतनी बात समझ में आई ए ये पहली बात थी बिटा इतनी समझ में आई तो मैं आगे बढ़ता हूँ अब आगे इसको तारो पहले तो आपसे एक्जाम में पूछ सकता है अराम से यह कितने परसंट जट कर रहा है अब बच्चा बोलेगा सर पसंटे तो दिया होता है हमें हमेशा तो इसका मतलब वो पी वैलिव पूछेगा पी वैलिव पूछने का इंडिरेट तरीका मैं ही बनाओंगा इसको यह पर याद नहीं रहता है जहां से घर जाकर बूल जाओंगा मैं साथ साथ जब क्लास में पढ़ाते तब ही आते हैं आगे कि ऐसा कुछन बना लो आहां लिख ले तरको अल्फबल समानना है बाद में तुब दिख ले यह पर बनाते वाद ध्यान देना ही बड़ेगा है कि दाट इस थे इंपोर्टेंस आफ टॉकिंग वाइल दूरिंदे क्लास मुझे आइडिया आता है नहीं पता नहीं चलता हां अब यह पता थूड़ी क्या बताना है क्या नहीं बताना जब आप पोच्छते हो तब पता सकता है रहा हां इसको ऐसे बताना है हमेशा हो गया बटा लिख लिया आरुशी अब इससे बड़ी वैल्य ले आरुशी 1.67 से बड़ी वैल्य टेस्ट टैटिस्टिक्स की इससे बड़ी वैल्य तू पॉइंट वन ले नू बता कुछ समझाओंगा बड़ा अच्छी चीज समझाओंगा वो भी एक क्वेशन बन सकता है आई टी जायम गेट नेट के लेवल का क्वेशन तू पॉइंट वन टेस्ट टैटिस्टिक्स फिर से फोटो पे आजओ अपनी सौरी फिर से हमारा सौरी हमारा ये करव है ये ग्रीन कलर से हमारा टेस्ट टैस्टिक्स है विच इस तू पॉइंट वन और हमें कितने परसंट पर रिजट करेगा ये बता रहे है एक्जाट प्रबैबटी तो पी वैल्ल्यू क्या होता है प्रॉबैबबटी जेड इस गेडर देन टेस्ट टैस्ट which is 2.1. एवन आशिर बताई ये बटा. पूरा? 0.1- 1- 9.8 1- 0.0178 तो 1.8 परसंट बोल दू? कितने परसंट प्रजेट कर रहा है? अब आज़ो question. ये test statistics 1.8 परसंट पर रिजट कर रहा है, तो क्या 2 परसंट पर करेगा? दस 2 परसंट पर test statistics रिजट कर रहा है कि नहीं आएगा? बिटे, 1.8 परसंट मतलब ये area 1.8 परसंट है. 2 परसंट मतलब इससे बढ़ा area. 3 परसंट मतलब और बढ़ा area. 10 परसंट मतलब और बढ़ा area. अब समझे लेओ? तो 1.8 परसंट पर जट कर रहा है है. तो क्या 2 परसंट पर करेगा? बिटे, दो और बढ़ा हुआ ना? आएगा ना? या धाई पर करेगा? इससे बड़ी सब पर करेगा. पांच पर करेगा? दस पर भी करेगा. लेकिन किस पर नहीं करेगा? 1 परसंट पर नहीं करेगा. 0.5 पर जट नहीं करेगा. अब सुनो, सुनो, रुक, रुक, लेखना नहीं है. तो आपको पता ते लगे हैं ना? कब जट करेगा, बिटा? इससे बड़ी सभी वैल्यू पर क्या करेगा? रिजट करेगा. जो भी पी वैल्यू आई है, पी वैल्यू एग्जाट पॉल्टी. इस पर तो कर रहा है रिजट. इससे बड़ी सभी पर करेगा. अब क्लियर है? अब सुनो. ये टेस्ट टेस्टिस्ट से बड़ा है ने, वैल्यू जितनी ज्यादा छोटी तो इसका मतलब टेस्ट टैस्टिक्स इस सिगनिफिकेंट टेस्ट टैस्टिक्स एज एक क्वेशन आता है टेस्ट टैस्टिक्स और चोटी हो रही है अच्छा एक बापता ऊच्छा है तरह सब्दूने चोटा है टॉटा है तो चोटा है मतलब इट विल फॉल इंचे लिजिन तो reject करने में खुशी मिलती है बिटा मैं तो सब बच्चों को बोलता हूं पाप चड़ेगा अगर एकसेप्ट बोला तो क्योंकि हम null hypothesis एक assumption होती है उसको reject करने के लिए काम कर रहे होते हैं कि एच नोट आपका reject है reject नहीं है पर किताबों में कहीं पर accept लिखा होता है कुछ लिखा होता है अब आगे और टेस्ट इस बढ़ा ले बिटा कोई और बड़ी वैली ले ले 2.8 ले लिया राइट और बड़ी वैली ले ली बिटा 2.8 ले लिया अब तो यह आगया आपका और 2.8 आपका test statistics है तो reject कब होगा यह तो पी वैल्यू बताने यह बिटा अब कि कितरे परसंट पे rejection region में आ जाएगा तो पी वैल्यू प्रबैबिटी जट इस ग्रीट देन टेस्टेस्टिक्स किया रहे बिटा पॉंट पॉंट नाइन सेव फॉर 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 वन माँ अब अबन सर पॉंट 0 025 परसंट तो यह तेस्ट्ट सिग्निफिकन ओगा ना तो पी वैल्यू का टेस्ट स्टेस्टिक्स से संबंध है कि नहीं है तो आवह आपको राज की बार बताउं अगर टेस्ट्ट स्टेस्टिक्स तीन के आसपस आता है चैन नॉमल हो स्टैन नमल चैन टी हो इट विल फॉन बिश्डिंगू ज्रीजिजिए तो पी वैल्ली छो statistics बड़ा काब होगा जब वेरियंच छोटा होगा तो टेस्टेट बड़ा है तो पी वेली छोटी है तो मेंज अब लास वाले मताओ कोई भी पर संटेज बोलो क्या वन पर संट करेगा उससे बड़ी सप्पे करेगा पॉइंट फाइप पे करेगा वन पे भी करेगा दो भी करेगा धाई पी पांच पी दस पे भी तो वह सिग्निफिकेंट वन आया यार वो ठीक है अब क्वेशन मराएं ताँ तेस्ट टैसे सिग्निफिकेंट ऑप्शन नमबर बन इस पी वैल्यू अ थेंच टूव लू पी वैलू तैंस टूवन तो फी वैल्यू परसंट पी वैलीव परसंट फी वैल्यू इस तैंपरसंट 10 to 0 question बना दिया CUT में ऐसी तो बच्चे वोले कोशन आते है 23 वाले कराद रूपी वाई अभी अभी कराद रूपी अभी अभी अच्छा तीन बार कर लिया तो हमारा क्या answer आया था तो round off कर दिया वाशाद हमने तो यहां पर ठीक है 2% लिखता है क्योंकि परसंट इक में टेबल नहीं होता 1.8 का तो जब टेबल से देखाए 2% पर देखोगे एक्जाम में 2% देबल दिया होगा ना 1.8 का देबल दिया है नहीं होगा तो इसलिए 1.8 तो मैंने सॉल्व किया ना क्योंकि हमारे पास टेबल है तो आगे अच्छा नहीं टेबल टू कभी होता है तो आगे तो आगे अरुशी आगे समझ में पिटा इन्वर्स रिलेशन है कि अब कौन सा क्वेशन करने को बोल रहा है पहले वहीं कर लेते हैं आगे यह नहीं इस आगे इस आगे ना तो नहीं आगे ना ठाइस तेट दो या ती वही तो है यह है यह यह पी वैल्यू का हूं है पी वैल्यू कुछा है आजो हो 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 सैंपल साइस पोर है एन फोर हो गया एकस बार कितना है एस स्क्वेर कितना है और सिग्मा अन्नोन है तो टेस्ट टेस्टिक्स फार्मुला क्या हो गया एकस बार माइनस ठीटा अपॉन एस अपॉन फोलोस टी ओके एकस बार कितना है पीटा ठीटा की वैल्यू एकस नॉट पर कितने दिया जीरो एस कितना दिया एस स्क्वेर वो तो रूट ट्वेंटी पॉन टूफाइव अपॉन फॉर हाँ तो इसका अंसर बताओ टी थी डिग्री अफिडम होगा ना बिटा ओके अच्छा बताओ पहला क्या टू टेस्ट है कि राइट टेस्ट है थैंक यू वेरी मच्ट टू टाइम्स करेंगे कि नहीं करेंगे यह यह बीटा थीटा इस ब्रूट जीरो ठीटा इस नॉट इकवर तो जीरो पिटा चैक करना बड़ेगा कौन सा प्वेशन है थाई स्वान है क्या नहीं काला तुमने भाई टेस्ट है यह वन पॉंट शिक्स आईए बटा अभी पी वैली तो करेंगे पी वैल्यू इस एक्वल तो ट्वाइस टी त्री इस ग्रेटर दन वन पॉंट शिक्स तो अब टी त्री की वन पॉंट शिक्स बताए था आशीश देख जली से मुझे दता है पॉंट वन जिरो फोर आईगी वैल्यू दी है तो कितना हुआ पॉंट टू जिरो एट इस दा अंसर आया है समझे में भाई अच्छा टी क्यू लगा यह तो पचल गया ना अब कैसे पता ठीटा मीन है दिया है नॉमल में देखो ठीटा है यहाँ पर मियू की जिंगा ठीटा दियाना है बिटा तो मीन हां बिटा सिग्मा नून था इसले ठीक वे सैंपल इविरेंस दिया इसले बिटी लगा है अभी करा रहा हूं आगे ना प्रिश्ट लो प्रीज इसको बच्चो अगर इसकी जगह लिखा हो मड़ते है ठीटा इस इकल टू जीरो और ठीटा इस पॉइंट वन अब फिर है और ने वह जीरो दो रिखेंगे तो टू यल है राइटले लेफ त्टू टे अठीटा इसले इसे भॵर तो जीरो ऐसे जोनोंट गुत्वएंट वन पॉइंट वन-वन-पॉइंट पॉइंट वन जिरो से बड़ा होता है यार यह सर अब यहां पर सिक्मा की टेस्टिंग हो रही है और लिखा है सिक्मा इस नौट इक्वल तो अब बर दिमांग भी लगा रहा होता है एक्जाम में स्टैंडर डिविशन की टेस्टिंग हो रही है लेखाइ सिक्मा इस एक्थुट राइट अनौट इस फो सिक्मा नगितिव होता है अब है इस राइट टे ल इस-वाहार दिमांग हुछ और टे तो आँखे कान खुली रखनी है किसकी टेस्टिंग है क्या बात कर रहा है मीन की बात कर रहा है वेरेंस की बात कर रहा है एंसों फिरेंस की नेगटिव होता है नहीं बटा अब पर सुनो ध्यान से मेरी बात वेरियंस की टेस्टिंग ना ज्यादत राइट टेल होती है जाए स्क्वेर एफ टेस्ट जाज़त राइट टेस्ट ही होते हैं आगे कभी आपने अनुवा टेस्ट पढ़ा होगा एफ टेस्ट तो यह सारी और गुटनेस और फिर टेस्ट भी सारे राइट टील होते हैं कि चलो आगे बढ़े हो गया है पी वैल्यू शांत है अच्छा विवादी है कि निखने है कि कैसे एकदम से कैसे आते हैं यहां से यह कौंस है 50th यह न आ गया 50th भाई यही था पर पी वैल्यू पुछे ने समें भी यहां गुट इट्स अ गुट्ट गुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् नो , पर सली टैश्टा मीट्यू व्हुट्ट्टर्ट्ट्ट्टो मीन कि तरह हुआ भाई पर इसका थो यह तो कौन सा इस्ट्पर्शन है Exponential Intelligence H naught क्या है? ठीटा, तो lambda की testing हो रही न है तो तो भाइ, lambda exponential की testing हो रही है तो test statistics formula test statistics formula होगा minus 2 summation i 1 to 2 log 1 minus f of xi follows chi square what? 2n पी वेल्यू बताते हैं अभी तो f of x i क्या हो गया e की पार मैंदेस x by ठीटा हो गया ने बिटा e की पार मैंदेस x by ठीटा फुलोज काई स्कुरेट टु न तो लॉगी 1 हो गया मैंदेस मैंदेस प्लस हो गया 2 बाइ ठीटा भार हो गया समेशन लॉग XI इस सम क्या होगा 2 values का chi square N कितना है 4 होगा है न ये और ये some कितना है 2 values का 1 तो 2 बाई theta follows chi square what अब हो रहे है06 टेस्टिंग थीटा की अभी कर देतेपे एक से निशाएंट टेस्टिंग नहीं हो रही है सब्सक्राइब तो फाइब प्लस पॉइंट सेवन फाइब ना नहीं ठीक है नहीं तो टू बाइटीटा हो गया काई स्क्वेर फूर अब ठीटा एच नौट वन है नहीं अट्यटा थो टेस्ट की वैल्यू टू हो ग пропay ना इसे उसे चूटी वैल्यू कितने पर संट पर आए कंस से तो उसे चोटी वैल्यू कितने पर आईगे भाई कौन सा क्वेशन था ही है है फिफ्टी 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 है लुको पर गलाद है को तुमन दाल है हूं जी बेटा अगे पताओ जल्दी से फिर मैं ऑल्टीनेटीव अप्रोच बताता हूं अगर नहीं दियोगी वैल्यू तो फिर मैं और यह एटी पसंट आई पी वैल्यू पी वैल्यू हो जाएगा कि इससे बड़ा ना तो काई स्क्वेर फॉर की वैल्यू टू से बड़ी नेक्स्ट टू से जस्ट नेक्स्ट तू से छोटी ची अपने को दो ना बता किते बहारी गया है तो अंसर क्या है इसका है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन टू परसंट है इसका पी वैल्यू का मैंदे ट्वेंटी सेवन परसंट कुछ गड़बड है रुको एक मिंट एक सग्ड़ शांत यह तो एक अप्रोच बता दी मैंने आपको दूसरी अप्रोच ऑल्टरेटिव alternative देखे बटा कर तो What is a mean of exponential theta ? So, x follows exponential with mean is equal to what ? To h not mu is equal to one Alternately mu is not equal to one czyli mean testing hypothesis So, test statistics x bar minus mu s upon root n follows t n minus 1 लगाऊं test statistics x bar कितना है विटा 1 by 2 है न अरे 1 था न x 1 प्लेस x 2 तो 0.5 minus 1 s कितना है विटा दिया नहीं दिया नहीं दिया न दो वैल्यू दिये निकाल लो गया आप रूट टू तो टेस्ट एड़िव आएगी और टी कितने डिग्रे फिटम पे होगा न माइनस वन वन इतना टफ वैल्यू टू टेस्ट है ट्वाइस प्रॉबैबिटी टी वन इस ग्रेटर देन दिस वैल्यू यह यह समझ में आता है बाकी तो समय नहीं आता यह अंसर क्या रहा है बता दो बार जरा मुझे आशिश करिए बटा दूनों तरीके से खरेंगे हम तो कि टी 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 वन हो गया ना बटा सेंपल जिकालना दो वैल्यू दी है पॉंट फटू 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 फट्वेर्मेंट में डालना सेंपल जाएगा कि मीन आरा है तरो पॉंट फटूंफभाइव ना न सातो फूंट फ़ेंगे नी दो वैल्यू यह गया विटा एक कि तो आएगा यह उन्तर्फल इंटर्वल प्रफियर को एंसर आदमिक पस 0.2692 प्रफिश प्रफिश परसंट इस परसंट इस तैनल से किया निए इस को एक स्वार माइनस प्रफिवा इस तो गरना इक पार ज़ा यह वैल्यू क्या रही माइनस तू आ रहें टेस्टेटिस की चैक करना जरा बिटेस्टेटिस वैल्यू क्या रही है माइनस टू आ रही है है कि थीटा गंट वह जिरो से इंफिनिट यह तो वन टेली वह अफिर यह तो कि ने टू टेल्ट वन से बड़ा बनी ब्राबर ना वन से छोटा भी शुकता है वन से बड़ा भी शुकता है कि भाई प्रेदी तु देह ले क्लास बंद हो गई कि वर्षा क्लास बंद हो गई है कि आगई आगई कि कि अब यह आई है वापस इंट्रेनेट प्रावलम कि अरे यह आ रहा है देखना प्लता ना भाई कोई बच्चा तो बताओ कि अग्वेटर में तुम भी क्याक्रटर नहीं जाड़ी करते है कि को अब कि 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 मैंनिस तुने किया मरते तुन्हें अंसर तो निकाला होगा दोनों तरीके अप्रोच बताइए मैं तो अभी यह सब कि वह तो कर रहा कर रहा कर कर के देंगे तरफ को टेंशन के लिए रहा है अब आप आप सी लटी के माध्यम से हर चीज को सटैंड नॉमल में तो अप्रोप अप्रोक्सिमेट करी सकते हो सब्सक्राइब ऐस नहीं अच्छा करना पड़ेगा त्वाइस टीस त्वाइस तीस आगे ठीक से भी यह जाएगा तो अजाएगा स्टेंड बना तो अल्टिनिटिव काई स्क्वार शुरू किया मैंने अगर टेबल में वैल्यू दिया तो आपको अगट और टी से भी करने कोश्किया अब स्टैंड नॉमल करके दिखायता हूं वहां पर टी की जिए स्टैंड नॉमल ले लूँगा तो स्टैंड नॉमल में स्टैंड अग्य तुम्हें बताजी तुम्हें मताएं है इंकार वित 60 कि धिया उपर यह रहां , मिलन स्टैंड के साथृ नि क्योंकि ठीटा 1 दिया ना तो सिग्मा भी 1 ही हो गया 1 अपॉन 1 अपॉन रूट n है ना तो एक्स बार कितना था 1 बैट 2 हाफ बचा ना माइनस हाफ रूट 2 बैट 2 बचा ना तो माइनस रूट 2 बैट 2 तो बचा नहीं माइनस पॉइंट सेवन सम्थिंग हा रहा है नहीं यार अच्छा चलो पता नहीं ये वहले तो तुम्हें निकालनी है यार क्योंकि ठीटा दिया है उसने 1 तो ठीटा ही मीन है ठीटा ही वेरियंस है उसका ठीटा स्क्वार है वो 1 ही हो जाएगा क्या अंसर आया पैंच लाओना बिटा एक्स बार तो पॉइंट फाइव है पॉइंट फाइव माइनस वन अपॉन बाय रूट टू बेटा क्या रहा है माइनस पॉइंट सेवन आ गया तो प्रबैबिटी जेट इस ग्रेटे दन माइनस पॉइंट सेवन करो अब और उसको टू टाइमस मेंट प्राई कर देना करो जेट ग्रेट दन माइनस पॉइंट सेवन मतलब वन माइनस प्रडी जेट लेश दन पॉइंट सेवन पता नी मैं तो लिग दिया तो आया था निच अचे लिए अरे अरे अनसर तो पता तो होगा ना कैसे नहीं होगा तो अपने में लगाए निकाल वैल्यू लिख दिया भाई पॉइंट सेवन के स्टैंड नौल में वैल्यू दा दे बस तू नहीं बिटा नेगिटी मारें दे क्या देख था पॉइंट वन मैंस करी और तू से मुटाई कर उसको नहीं आ रहा यहीं आ रहा है पॉइंट फॉइंट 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 फिर तो तो स्टैंड नॉमल से नहीं आ रहा ना अंसर टी से आएगा ना तो टी लगाया वह था में तो एक्स बार कितना है पॉइंट फाइव माइनस वन एस कितना यह था एस ने निकाला ना हमने किस निकाला एस अंडरोड में यह भी हां तो जीरो पॉइंट फाइव है इसका पूरे गांसर अब मैंने तो कहा था मैंनस टुखा रहा है तो यह टी वन होगा रहा है अब वैली देखो पॉइंट टी वन के मैंने स्टूपे पॉइंट टू सिक्स टाइन टू आ रहा है यह यह आ रहा है कि यह सब्सक्राइब आ रहे हैं वैसे गलत है कि मैं आपको बतायता हूं आप ऐसे अप्रॉक्सिमेशन टी में ले जाना को यह तो तुक्के वाजी होगी वना एक्स्पनेशल का जो टेस्ट बनता है वो काई स्क्वेर में बनता है उसको एक्जामनर को काई स्क्वेर की वैल्यू देने चाहिए थी आपका अंसर तुरंत आ जाता पिटा और अगर एक्स्पनेशल में नहीं काई स्क्वेर में नहीं होता तो फिर हम नॉर्मल अप्रॉक्सिमेट करते हैं तो कभी भी लिए जाते हैं अरे समझो ना इस बात को कि सिग्मा नोन है ठीटा कि वहां हां चाइस्वार है तो यह स्टक्वेर तो यह तो अधे स्टक्स आगया तेरा 2 तो हमें चेक करना है chi-square 4 degree of freedom पे chi-square 4 degree of freedom पे इससे चोटी value कितने पसंट पे आ रही है 2 से चोटी value 4 degree of freedom पे 80% दे रहा है यह तो पी value chi-square में का करेंगे तो तो आपि वैल्य में चुटा वैली ढूंड़ते हैं बस टेस्ट जोटी वैल्य आने चीए किते पियारे एक्टी बसन पर फिल्टी पर्सन उने चीप काई स्कुर्ब कर रहा है उसमें करते हैं तो बच्चों का ο arrests मिला होगा this तो मेरे हसाशाब मिलना चीह प्रेडिट बच्चों कि एक लिए उट aujourd भी आपको अच्छा तो कुछ भी बना लो यार कोई कॉंसर्ट को टी में कैसे ले जाए बता तो ले के जाबा वाँ बता चल हाव यूगन टेक इट तो दे टी सिर्फ इस वजए से की पॉपलेशन स्टैंड डिशन अन्नोन है वो भी नोन है तो अब मेरे पास एक भी रिजन यह टी मिले जाने का इसको वैसे इसलिए तुम ठक रहे थे इसके हैंना क्योंकि आपको दुश्ट है वैसे तरह को हर अप्रोच बताईए मैंने बिटा इसमें अप्रोच तो सारी कवर होगी ना बिटा इसमें तो थीटा जीलो से बढ़ा है ना कि टीटा नोन है सिग्मा के लिए अन्नों हो गया तो टीविटी लगा दिया उसने कि यह यह वी कुछ भी सोच सकते हैं कि अब तो टीटा स्क्वेर है ना ठीटा नोन है पर ठीटा दे लिए ठीटा इकल दून कि टीटा नॉट इकल तो वन हां मेरे को तो यह यह प्रोस में हुआ है हुआ सॉलिशन टी से वैसे इसका जो अंसर दिया वो टी से मैच हुआ है अब तो सॉलिशन पता ना तो टीवाला करते थे हैं करना पड़ेगा सॉलिशन कोई बात नहीं जो ही माना वच्चा अभी तो कर दो डिसकस कर लें आपने सब अप्रोक्सिमेटे नॉर्मल विद मीन थीटा अंड विरियंस वाट ऐसी लिखना बड़ेगा मुझे कोई चारा नहीं मेरे पास तो देस् स्टाटेस्टिक्स फॉर्मला इस क्योंकि हमें सैंपल दिया हुआ है सैंपल वन सैंपल टू दिया हुआ है जब भी सैंपल की इंफोर्मेशन दिया होती है तो विज आना एस अपॉन पोलोस टी एंद माइनस वन तो एक्स बार कितना था पॉइंट फाइव ठीटा वन एए एकए अपाउन टू है ना है और ती इंब तो अब यह एक है यह नहींकर बार होता है यह आपका टैस्ट् लिख लेता हूं नाराज मतों तो अब तो बिल्कुल ही गलता है क्योंकि इतना कम पसंटेज कैसे हो सकता है कि देखो यह माइनस टू आया लेफ्ट में तो रिजेट करना है तो इदर से अच्छा सिमेट्रिक होता नहीं यार कैसी भी कर लिए उसको बात एक ही हो गही उधर टी टू ली देता हूं मैं इस दागर राइट में लिखूंगा तो टेस्ट ट्राइटिस की वैले टू लिख देता हूं ले फिर पर बता टी वन पे क्या एलेस लोंकि रिजेक्शन में आ जाई है सब्सक्राइब क्यों कि माइनस टू लूंगा तो लेफ्ट में लूंगा तो इस तरह आना चाहिए वैल्यू क्योंकि सिमेट्रिक होता है तो वह वैली वैसे आ जाएगी वैल्यू तो सेम भी रहेगी ने बिटा तो अगर आपका माइनस प्लस का चक्कर खतम कर दूं आज तो माइनस प्लस का चक्कर खतम कर रहा हूं आपको तो अगर टी लगेगा तो पी वैल्यू का फॉम्मला आप ऐसे भी कर सकते हैं प्रोबैबिटी मॉड टी मॉड टी test status में मॉड लगा सकता नहीं प्रेटा greater than test statistics मॉड लगा दिया अचली क्या table में value तो सारे 0 से बड़ी की होते है न यार negative की होते ही नहीं है तो आप right में देखते हो हमिशालती मजब तो greater than का sign दिया होता है लेट में वैली और यह तब भी आप देख रहे हैं उसको तो टेबल में वैल्य राइड में दी होती है तब ही गेड़ दन का साइन होता है भाई ये अब है वह थीक था रूप टू आर्म तरी बात पर भी मैंस तू दर था का स्कुर के साब से देखा तो एटी पसंट हो रहा है वह ठीक है रहा है इस वी सी तूट स्काइब के मैंने स्कूर तो लेफ्ट में माइनस तो आए गए नहीं वाली बात तो इसमें तो हो गए निया प्रक्राइब अब भी भी अधिक वह तो मैंने हिंट दिया था अगर आप अरे वह टोटल पूरे पेपर की वैल्यों दी होती है और वह शुरू में दी होती है पूरे पेपर में छे वैल्यों छे रखी होती है टी की तरह लगा वह सब्सक्राइब लगा जाओ लिए पिछली बार तो दर खा गया था वैसी कि चलो घूंग के दे आता हूं कि इस बार जाएगा ठीक से हो गया मैं इसे लाइव होता है पर यह कुछ और फॉर्मला था मेरे बिटा यह फॉर्मला कुछ और था मेरे बच्चे माइनस टू समेशन आई वन टू एन लॉग एफ फॉलोज काई स्क्वेर तो यह टेस्ट टैस्टिस का फॉर्मला कराया तो है बिटा यह भी हाँ दिये उन डिस्टिबूशन की लोते हैं जो लोकेशन स्केल फैमली से बलाउं नी करते जैसे कि एक्स्पनिशल ले भी आई है तो था हो आएकर ने टेस्ट टैस्ट टेस्ट नेगेटिव आ रहा है पादिन क्या रहा है देखो चरा कर मुझे ने पता क्या रहा था है प काई स्क्वार फूर रहा था तो इसमें परसंट आ रहा है ठीक है अधिक है अधिक वह कुछ नहीं कन्फूशन है डवल्यू थो एक्सवान प्लस एक्स्टू बाटू तो मीन होता है बटा होता ने ने क्यों दो नम्बर ये बात है इसमें नेगेटिव मार्किंग तो नहीं है पर लेकिन वैसे सोचन के पारे में आप ठीटा दिया भी हुआ है सैंपल विरेंस भी दिया हुआ है आप टी भी लगा सकते हो लेकिन लगाना काई स्क्वार चीए यह क्योंकि लोकेशन स्केल फैमिले से बिलॉंग नहीं करता है इस्टिबूशन अब बाते वी तो सारी देखो ना तो जो टेस्ट अड़ना पी वैल्यू कांप पहुंचे नहीं पर टेस्ट अपने आपने काम में तभी तो पी वैल्यू आएगी अरे ठीक की नहीं बिटा तो यह थोड़ा कंफूजिंग क्वेशन दिया हो उसने मुझे तो क्या बिटा क्या बिटा माइनस टू हाँ अगर स्टनों मुलेट ही है तो कि विटा एक ही बात है ना कि सिमेट्रिक कर वोता है क्या चलिए जी अब किस पे थे हम पहले तरीस पे लास्ट में पहुंचे गए थे तरीस में सीधे में यह हो गया था यह पी वैल्यू हो गया था फिर यह रहे गया ना अब यहां से शुरू करना कि क्या है यह तो असान कोशन है देखो कि यह तो पीवाइट की सिरी पर सारे विस्तथ हो यह अब करो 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 एक कुशन तो खुद भी ट्राइद करो दो करो बटा कि कॉलेज तो नहीं जा रहे होगा आज कल एक्जाम कब है तुम्हारे तुम्हारे नहीं तुम्हारे एक्जाम कब हैं बाकियों के अरे तुम्हारे लोग का तो कॉलेज अना कॉलेज एक्जाम कब है तुम्हारे जागरती तुम्हारे 27 दिसम्बर से पांच जनवरी तो पढ़ना तो कभी तो बंद करना पड़ेगा पढ़ना पढ़ेगा भाई इतना टाइम क्यों लगाएगा भाई तो इसके लिए भूल जाएगा सब थोड़ा-थोड़ा करते रही हो बीच में मिक्स ट्वेंटी परसेंट वाट ट्वेंटी एटी कर लियो प्रैक्टिकल भी होगा हमारे में अच्छा तो फिर वेन यूविल कम फूर तो उसके बाद यह कब तक आओगे कब से आओगे फिर उसके बाद तो मॉक टेस्ट नहीं फिर तुम नहीं तुम्हारे लिए फिर जनवरी में देंगे तुम्हें तो यह होगा भूट भी खड़े होगे आप ऑनलाइन घर पर ही दो आप अपना रात को साथ भी खुलता है मौक टेस्ट ठीके से सब्सक्राइब सके अगले दिन होता है अगले दिन होता है क्या है यह बात तो बताने इंदिसक्स करने जाना आपको मैं अधर आओ डिसकास आप से वेग स्वेड़ को बताएए बात कि नहीं निकालो जो भी निकालना निकालो यार मुझे क्या मतलब है क्या है बटा तर वी अप्षिन पॉइंट फाइव अच्छा करो करो जल्दी से अब इस एक ने भेज़े थी मुझे आपन फाइल पता इसकी एक मेंट कि ये अजय अब पता इस एक बता है क्या है वे अब एक लंगार करो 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 है वादाना क्या पता है क्या है क्या है अएव झाता झाल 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 पुरुन है कब आया था दुज़र बीस में मैं मेल देख रहा हूँ ना मेल में भी है मेरे पास कि वेशे आशीश शादी में तो बलाएगा तुरी यार तो गिन्नी दिलाएगा एक कि तुम्हारे बढ़ियों में तो होता है अच्छा रासा तो सुना रहा बच्छा कि कोश्य करूंगा पतला हो जाओं थोड़ा और कि डिम्हें बेस्ट नेशन मैं जी होगित नोगे को कि पैसा घंसनी करें तुर से कि जैपुर एपुर तो करें लिए या कि इस लोग इस लोग अरे ममी बापा की दुब वो होते हैं कि सब्सक्राइब करें होते हैं तुम्हारी क्या राया पिछे तुम्हानाम क्या विटा हरुशा आप प्रग्या आपका राया है अब हमारी ना तो हमेशा बढ़ियों के बीच में लेते हैं मतला हम लोग इतने रुप्य कर रिष्टा वाद देखे घवराट से होती है पैसे खटे करने हैं यार क्योंकि बनियों बहुत होता है हम यहां यहां हम कहां आदमी होते हैं कितना प्रसा नहीं कुछ भी नहीं है भी बड़ी बात नहीं हमारे यहां पता है दिल्ली पुरिश्य के सिफाई की ज्यादा वैल्ली हुआ अगर दिल्ली ब्लीगों से प्यूए न जाटो में तो उसका रिष्टा पहले होगा हमारा नीं हो प्लेस वैसे बन्दब सरकाई नुगरेना सेफ मानते हैं वो पागल है कि अगरता है हमें सोचना नहीं बढ़ता कुछ भी गौश्वार्मट जार वाला चार्ज निकी तो भूगत नहीं सकता उसको पैसे को नुगरी करेगा तो भूगत कैसे लेगा बता तो नहीं मुझे लिए तो मिंडल क्लास में जाता है अब मदल क्लास वालों के लिए कोई भी जॉप सी करें कि कितना यह लाग दो लाग में किस सब्सक्राइब दिल्ली यह शहर में बोंबेज यह शहर में नहीं कि दोना इस्बंड वाइफ काम करते हों तब तो बात है तब पांच लाग रों मिना है तो अराम से खुश रह सकते हैं मतलब देके न फोर्ड़ा हाउज अकार नहीं पर वैसे बाद एक कितना ही भाग लो है मैं तो बहुत नुक्सांग करके देख लिया कितना ही भाग लो उसकी पूर्ति कभी नहीं हो सकती तो आट सम पॉंट आफ ताइम यह तो वी सटिसफाइट पूर्ति ने क्या कहना चाहते हैं पूर्ति सटिस्फाक्शन पर वैसे आशीश अमरते ना लाइफ में कोई एक बंदा ऐसा होना ही चाहिए आप लोग भी इतनी प्यार तो करनी पड़ेगी कि कभी कॉलेज का को प्रफेसर जो आपको लगता है कि स्काई के लिवल अच्छा है या कोई रिलेटिव में ऐसा तो उनको तो पकड़की रखना पड़ता है क्योंकि समटाइम्स ऐसे डेसे आते हैं डिसमें फैमिली बायस होती है और दोस्थ भी बायस होते हैं तो ऐसे समय के आपको बड़े डिजलें ने पड़ते हैं और वह डिजल लेने में में वह सपोर्ट नहीं कर पाता कोई być सब ऐसी आपक कि नहीं समझें मेरी बात हमें तो बहुत कमी मैसे उसी बात की कि वही डिसाइड नहीं कर पाते पर आप लोग थोड़ी सी पियार अपने आप से हटके ना तो थोड़े प्यार बनाया रखो दिवाली होली विश्च करते रहो टच में रहो बंदे से मिल लोग अभी साल में एक शो से खिस हां अफको सापको रेटिव में जानते हैं रेलेटिव स्थ हमेशे आपको नीचे घीचेंगे हर चीज में आपके क्योंकि आपकी बोलने की आथ नहीं है वो लोग मुवाट पूशी बोलते हैं और भाई तुम तो बहुत कमा होगे हर बात में वह मतलब उनका यह भूल जाओ I think your closest relative is your closest enemy जाया वो सगी मौसी क्यों ना हो मैं तुम्हें सच बदा रहा है बात आप यह बात लिख लो स्टेंप पेपर साइन करा लो मिरसे सगी मौसी जादा प्यार तो नहीं हो सकता ना पर वहां भी कॉंपटिशन है एगरी मीद मेरे साथ एगरी करो या मत क हो आप दोस्त हमेशा अच्छे होता है बाइस होता है थोड़े से भाइस होता है आपके लिए चिंदा करते हैं लेकिन नाटिर मेरे साथ से कि एक सही गलत क्योंकि आप ना हमेशा सही चलते रहे सा जिंदिकी में होता है बटा कई बार इमोशनल ही ऐसा अभी मेरे से सोसाइटी में बड़ा दुगटना हुई मेरी बड़े सोसाइटी में तब ही मैं दो दुगटना ही हुई है वह हजबन शादी कर रखी लड़के ने तो उन्होंने बेटी भी अड़के कर रखी ती नहीं हुई होगी तो उसको बेटी से मिलने को मना कर दिया लड़के को जब लड़की ने तो ही हैंग दिमसेल्फ at an age of 33 is this the age you're earning good यार आपकी जॉब अच्छी है अच्छी गाड़े हो आप लोग और फिर मैंने ऐसी close debts होते हैं जब life में बड़ा बुरा लगता है बटा नहीं तो मुझे मैं इसलिए कहता हूँ कि किसी ने किसी को एक पगड़े रखो कि सही सलाँ और क्यों होना चाहिए समाजी पता क्यों होना चाहिए क्योंकि जब कभी problem आईगी ने समाजी आपके साथ खड़ा होना चाहिए दोस्त दो-चार लोग ऐसे हों जो बात को समाल लें और चीज़े ठीक कर दें मेह 3 अचैंब लिफ यह एक कर दिया जाए पियार से बात खळतें को तक को दिक्कट नहीं दोनों पक्षक हो और दो कि इस नहीं तो लाइफ में पता नहीं पेरिंट की तरफ तशी पर इन आपने बच्चे और कितना भी बाप कोशिश कर ले बेटे का दोस्त नहीं बन सकता है लिखना लो स्टेंपरेस हैं ग्रालना में से बैजारा बाप कितनी कोशिश कर ले और वो एक्सपर्ट करेगा सारी बाते बताये वो नहीं बता पाएगा नहीं तो मुझे लगता है बिटा ऐसे लाइफ में ना कभी लोज आपस डाउन आते हैं तो मेरे तरफ से तो मेरे सभी स्टोंस को एक खुली ओफर है कभी भी फील करें डी मोटिड वेटेड फील करें सही रास्ता समझ में नहीं आ रहा है तो बैट के बात करना उस बंदे से म आपको ही सॉल्व करनी होगी तो मेरी त्रफ से ले खुली ओफर है कोई भी बच्चा कभी भी ऐसी सिचूइorf में आए तो मेरे पास जरूर राए बटाई बात करने तो जुरूर रायाया अफ इस चीज़ोंगोख करके चलने में फाइदा है धागा होता हैं घीचो यतना सह पाओ या क्या बात करें ठीक है ना अन्नेसेसरी जबश्ती वो कहना ना जिम में जाते हैं नहीं और पुर्ग और जा लगाना फागल है अपनी वो तो पुछ करेगा यह आपको की जादा करने के लिए पर आपको अपनी लिमिट्स पता होती है ना नुकसान कर लेते हैं लोग मही पर डेफ होती है लिप्स फ्रैक्टर हुजाती है डिय्र हो जाती हैं ज्यादा अच्छा है लंबा चल पाऊगे साथ मुझे कोई कहता है तो वेट नहीं कम कर रहा अपना बहुत वेट कर लिया है मैं कोई चीज जब है तो इतना एफट करने वापिस वहीं बैठे हैं तो मेरे मन करता इसे ठीक है चल रहा है न कोई चीज पंद्रावीज दिन कर लो तो कहते हैं है विट हो जाती है पर ऐसा जूट है सब जूट है यह अवकोस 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 तो नहीं यह बहुत से लगता है उसला वहिए होतर से अकेले लोग घूमरे होते हैं बड़ रगलोरी जोश में लगे होते हैं बहुत ज़्यादा इतना तो खेर है भी नहीं आराम से खेल लें यह जो बात आप हम कर रहे हैं ना तो अभी मैं बीच में नहीं किया था तीन दिन के लिए मैं का जिम को अरबट जा रहा हूं सिरियसली बैटके मैं तो सब भूल जाया यार बात कर बैस अराम से अब उसका क्लाइट का एकसा में सच बता रहा हूं सुम्हें उटके रणिंग भी करके आ है गिटार भी उसका नया लेके दिया जबकि लेना बहुत पैंडिंग था उसका मैं तो अराम से बजा यार अच्छ कात्री लड़ने में एक बार को ना आपका इमोशन बार आया था है खतम बात उससे इतना फाइदा होता है आपका महीने तक के लिए बैलन्स होयाते हो माबाब से लड़ लो यार आप सीरियसली आपके अंदर कहीं ने कोई गुस्सा कोई गुमार भरा होता हो निकल जाता है अबार में लड़ने में कोई बुराही नहीं है यार निटिंग बार इन अफर दाट यू रियली फिल गुट कोई बुराही निए उसमें बिलकुल भी निक हैर मनले लडने का मतलब बातों से ही है हाथ पैर से नहीं अरे नहीं यार वैसी कई बार मन में ऐसे हम अमरते ऐसे लाइव क्लास में कई मर ऐसे सामने बच्के बैठे होते बात करने हमन कर जाता है कोई ना दिमाग में आगया वो लड़के का ना बढ़ा बुरा लगता है खुद से आप लोग भी किसी प्रेशर में कभी हो लाइफ में कोई ऐसी सिच्वेशन हो तो बात करने वाला हो गया एक बार उससे बात कर लो फिर मेडिसेंट जो अपना लेना है ले लूँगा अपना प्रेशर लेके तो कुछ कर नहीं पाएंगे हैं मरते हम लोग अध्यू रियली थिंक प्रेशर बहुत करना हो नहीं रहा तो भाई छोड़ो ना फिर आपके साथ ऐसा होता है देखो सुनना मेरी बात स्क्रीन टाइम है आपका आप देखे रहे होते हैं बारा बिता तो सोके उठे तो माराम से नहीं बारा बिता सोता हूं फिर उसकलब पढ़ूँगा पर पढ़ा ही जा रहा चिल आउट सोजा भाई रैस कर ले मैंड को रिलाक्स कर ले कोई कुछ नहीं पढ़ा है मेरे से नहीं पढ़ा है कंसेंट्रेशन बन ही नीरी खतम बात इंस्टब वाचिंग यह स्क्रीन टाइम बढ़ाने के बजाए उसको तो कम करना ही चीए तो थगाता है बहुत ज़्या कि यह नहीं हाट इटेक अड़ एज ट्वेंटी सिक्स मैंन का और क्या कर रहा है उसका रूटीन क्या है इस आश्रम में जाना उस आश्रम में जाना यह बक्ति करना अहरे गिश्णा में घुश जाना यहां रहे तिरी उमर है यह तो बड़ापे में क्या करेगा हां यार वो छोड़ी चोड़ी बच्चे मेरे तो स्टूडेंट है एक नाम भूल गया उसने हरी किष्णा सोसाइटी कर लिए था जब उसका डेली उश्टी से मेरे पहले बार स्टूडेंट हुआ था वरन वरन हरे किष्णा स्टूडेंट हैं कि पूरा उसना गंजा वंजा होके सब त्याग दिया अपने आपको पता है रोना आ गया था मुझे देखके मैं क्या कर रहा है मिरसे मिलने आया था लास्ट में बुझे आस तो मैं भूल नहीं सकता कभी रोईनी सेंटर में बैठा था स्पे कैसे उनके चकरों में कहां से पढ़ गया मुझे भी नहीं पता यार इतना ब्रिलियंट लड़का यार साठेशेलाग का पैकेज उस टाइम पे यार दोजार पांच में साठेशेलाग का पैकेज मेटर करता था यार डीउ से पैकेज लगा उसका अच्छे गई जॉब कर रह हिए है माबाब को भी से बता दिया है अब आज मेरा वो है अब को उसमें आना है मेरे उसमें वो पूरा समार होता है जो इसमें को सब्सक्राग देते हैं वो कि उन्होंने प्लान हैं पता नहीं क्या में कपी करना होता ना अल्टिमेटली तो क्या कि अर्व पतानी का होता वो लड़का नड़का तो तो इस चीज़े होती है तो प्लीज जब जिनके भी थ्धर एक एक्जाम्स हैं और ये भी पढ़ रहे हैं जो बच्चे थोड़ा सा प्लीज बैलन्स कर ले अपने आपको या तो एक डेम डिसाड कर ले कि इतने तक मैं कर लूँगा और वीकली एक टेस्ट कर ले ज्यादा चक्रों मत पढ़ें क्यूंकि जो आपकी ग्राजुएशन है वो आ प्रफॉर्म करना तो उसको बैलन्स करना आपने आपको चले खेर आज का भाशन इतना ही है तो देखो क्या चल रहा है यह लास्कुर्शन तो हो गया होगा नहीं हूँ आप से यह हो गया नहीं है अब हम मंडे मिलेंगे बिटा मंडे तो थोड़ा से लगतार मंडे बिटा ट्वेंटे जैम क्या करा तो गेट ना गेट को गेट की कोशन है इसमें है हाँ हाँ ओडर में चलके गेट खदम कर लेंगे हाँ यह सर् हुआ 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 है हुआ हुआ है